एक गांव में रामू नाम का एक गरीब लड़का रहता था। वह बहुत मेहनती और ईमानदार था, लेकिन उसकी गरीबी ने उसे कभी हारने नहीं दिया। एक दिन रामू को जंगल में एक साधु मिला। साधु ने उसकी सच्चाई और मेहनत देखकर उसे एक Jadui kalam दी। साधु ने कहा, ये कलम जो भी चित्र बनाएगी वह सच हो जाएगा, लेकिन इसे हमेशा अच्छे कामों के लिए इस्तेमाल करना। रामू ने घर आकर एक रोटी का चित्र बनाया और वह सचमुच रोटी बन गई। फिर उसने इस कलम से गांव वालों की मदद करनी शुरू कर दी। वह किसी के लिए अनाज, किसी के लिए कपड़े और किसी के लिए मकान बनाता। जल्द ही राजा को इस Jadui kalam के बारे में पता चला। उसने रामू को बुलाकर कलम मांग ली, लेकिन रामू ने इनकार कर दिया। राजा ने जबरदस्ती कलम छीन ली और अपने महल में सोना बनाने लगा। लेकिन जैसे ही उसने कलम से लालच में काम किया, महल ढह गया। रामू ने अपनी ईमानदारी और सद्गुणों से फिर से गांव की मदद की। उसने सिखाया कि जादू नहीं, बल्कि मेहनत और सच्चाई ही सच्ची ताकत है। शिक्षा, ईमानदारी और अच्छे कर्म हमेशा जीवन में सफलता दिलाते हैं।